हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल math manch पर। आज की इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ गुणनखंड कैसे करते हैं। ओके, मैथ के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है गुणनखंड करना। यदि आपको गुणनखंड करना नहीं आता है तो आप सीख लेना आज, क्योंकि इसके बगैर मैथ में आप बहुत सारे टॉपिक मिस कर दोगे, आप नहीं लगा सकते इसके बगैर। ठीक है, तो चलिए गुणनखंड करना सीख लेते हैं। ठीक है, तो हमें गुणनखंड करना है three x square minus ten x plus eight का। तो जब भी आपको इस तरह का गुणनखंड दिया हो उसको आपको सॉल्व करना हो तो सबसे पहले आप क्या करोगे, जो x की पावर दो है उसको जो आगे लिखा है उसका गुणा आप लास्ट वाले नंबर से करोगे। ठीक है ना, तो तीन का गुणा करोगे आप आठ से। ठीक है, पहली वाली संख्या का और लास्ट वाले नंबर का आप गुणा करोगे। अब गुणा करने पर कितना हो जाएगा, आठ तिया चौबीस, तो आपको चौबीस यहाँ पर लिख लेना है। ठीक है, मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ, आपको बिल्कुल भी नहीं आता तब भी आप समझ जाओगे। ठीक है ना, पहला काम क्या है आपका, जो पहला नंबर है उसका लास्ट वाले नंबर से गुणा करना है। तो हमने गुणा किया, कितना हो गया, चौबीस। इसके बाद इसके हमको क्या करना है, अभाज्य गुणनखंड करने हैं। अभाज्य गुणनखंड करना हमको आता है। सबसे पहले हम इसको दो से काटेंगे तो कितने बार कटेगा, बारह बार। फिर हम इसको दो से काटेंगे तो कटेगा कितने बार, छः बार जाएगा। अगेन दो से कटेगा तीन बार, फिर दो से काटेंगे अब तीन से कटेगा एक बार। ठीक है, तो हमने इसके अभाज्य गुणनखंड कर लिए। अब हमें देखना होता है यहाँ पर जो बीच में नंबर लिखा होता है, हमने यहाँ पर देखा कितना लिखा, दस। तो अब हमें जो यहाँ पर नंबर लिखे हैं अभाज्य गुणनखंड हमने जो किए हैं उसको हम एक बार लिख लेंगे, दो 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 और तीन है। इसको हम ऐसा लिख लेंगे, दो इंटू दो इंटू दो इंटू थ्री, ऐसा लिख लेंगे। अब देखिए हमें इस नंबर को देखना होता है। ओके, यहाँ पर कितना है, दस है, तो हमको दस को देखना है। अब हमें इन नंबर का आपस में गुणा करना है और हमें यहाँ पर देखो टोटल कितने, एक दो तीन चार हैं। हमें इनका आपस में गुणा करना है और दो नंबर बनाने हैं। अब दो नंबर बनेंगे और फिर हम उनको आपस में जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। ठीक है ना। अब हम देखिए हम जोड़ते हैं और या घटाते हैं। यदि आपको गुणनखंड करना बिल्कुल भी नहीं आता है तो मैंने एक वीडियो और बना रखा है, ठीक है, उसमें मैंने आपको सारा कुछ बताया है कब जोड़ना है कब घटाना है। ठीक है ना, तो आपको यहाँ पर वीडियो दिख रहा होगा, आप उस वीडियो को देख सकते हो। ठीक है, तो देखिए हमें कितना चाहिए यहाँ पर, दस चाहिए। हमें इनका आपस में गुणा करेंगे तो देखिए हम गुणा कर रहे हैं अभी हाल, दो का गुणा तीन में करो कितना हो जाएगा, छः। दो का गुणा दो में करो कितना हो जाएगा, चार। चार और छः जोड़ दो आपस में कितना हो जाएगा, चार और छः को जोड़ दो कितना हो जाएगा, दस। हमें दस चाहिए था यहाँ पर, दस हमको मिल गया। ठीक है, तो हम इसको कैसे लिखेंगे, three x square minus, minus हमें कोई मतलब नहीं है। ठीक है, हमें चार और छः से मतलब है, तो यहाँ पर लिखेंगे चार और छः। हमने गुणनखंड किए, चार और छः को जोड़ के देखा दस मिल रहा है, यहाँ पर भी दस है तो हम उसको लिखेंगे चार प्लस छः, चार प्लस छः लिख दिया। यहाँ पर एक्स लगा है तो हम एक्स लगा देंगे यहाँ पर, प्लस आठ, आठ लगा दिया मैंने यहाँ पर। ओके, तो अब क्या करेंगे हम थ्री एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ से इसका माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे और पीछे से एक्स का मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना। तो माइनस का फोर, यहाँ से मल्टीप्लाई किया माइनस हो गया, पीछे से एक्स का गुणा करेंगे तो एक्स हो जाएगा। ओके, फिर यहाँ से माइनस का करेंगे तो माइनस का सिक्स, पीछे से एक्स का करेंगे तो एक्स हो जाएगा। यहाँ पर आठ लिखा है, आठ लिख दीजिए। अब टोटल देखिए एक दो तीन चार पद हैं, तो आप दो दो के जोड़े बना लो, किसी के भी बना लो, कोई ज़रूरत नहीं है कि मैंने आप पहला बनाया और इसका बनाया, आप किसी के भी जोड़े बना लो, आपका आंसर सेम आएगा। ओके, तो देखिए पहले वाले में आपको कुछ कॉमन दिख रहा है, यहाँ पर पहले वाले में सिर्फ x कॉमन है तो x कॉमन कर लो आप, तो यहाँ पर क्या बचेगा, तीन एक्स बचेगा। देखिए हमने यहाँ से x निकाल लिया तो x की पावर दो था, एक x बचेगा और तीन बच जाएगा, माइनस x बाहर निकाल लिया हमने, फोर बच जाएगा। फिर से यहाँ पर देखिए क्या कॉमन कर सकते हैं, यहाँ पर हम दो कॉमन कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर दो का भाग छः में भी चला जाता है और आठ में भी चला जाता है, तो हमने दो कॉमन किया, दो का भाग छः में लगाओ कितना आएगा तीन, एक्स का एक्स आ जाएगा क्योंकि एक्स तो हमने कॉमन किया नहीं है। ओके, फिर माइनस दो का भाग चार में लगाओ तो चार का भाग, सॉरी माइनस दो का भाग आठ में लगाएंगे तो चार आ जाएगा, तो चार लिख देंगे। ध्यान रखना आपके जो ब्रैकेट आएंगे हमेशा इक्वल आएंगे, कैसे आएंगे, बराबर आएंगे। देखिए यहाँ पर थ्री एक्स माइनस फोर है, यहाँ पर भी थ्री एक्स माइनस फोर है। यदि आपके ब्रैकेट समान नहीं आते हैं तो आपने कहीं ना कुछ गड़बड़ कर लिया होगा, ठीक है। अब देखिए हम थ्री एक्स माइनस फोर यहाँ से और थ्री एक्स माइनस फोर यहाँ से कॉमन कर लेंगे, तो थ्री एक्स माइनस फोर हमने कॉमन किया तो यहाँ से बचेगा एक्स और यहाँ से बचेगा माइनस टू, यही इसका आंसर हो जाएगा। एक चीज़ मैं आपको और बताना, बता देना चाहता हूँ, सपोज कीजिए अगर इसी में बराबर जीरो लगा होता सवाल में तो जी आपका बन जाता द्विघात समीकरण, और द्विघात समीकरण को जब हमें सॉल्व करना होता है तो हमें x के मान निकालने होते हैं, तो हमें करना कुछ नहीं होता। इसके बाद यहाँ पर भी जीरो लगा देते हम, और एक बार हम इसको जीरो के बराबर कर देते, एक बार इसको जीरो के बराबर कर देते, ठीक है। तो x के दो मान निकल आते, लेकिन फिलहाल हमने अभी आपको सिर्फ बताया बहुपद का गुणनखंड कैसे करते हैं। ओके, इसके अगले वीडियो में आपको बताऊंगा द्विघात समीकरण का गुणनखंड कैसे करते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching.